आपका हमारा चनल में मैं हूँ आशीश और इसी वडियों बात करेंगे उरेटर के रिलेशन्स दे बारे में लास्ट वीडियो में उसका कोर्स देखा था तो अब हमें उरेटर में क्या के डिस्क्रस करना है एक तो हमने इसका कोर्ट देख चुका दूसरा वीडियों हम रिले को एक बात का ध्यान रखने है अब कौनसे बात था är कि और एक रेशन से दूसरे रेजन 먼저 में आता है क्सिए यानि की वह अब्डॉमिन से अब्डॉमिस से याथा देख स्क्रॉस कुछ पोश्टियर रिलेशन होंगे कुछ सक्षर से क्रॉस कर रहा होगा और जब पार्ट में पहले इस पार्ट में जाता है जहां पर युरेनी ब्लैडर के बेस के लोवर पार्ट में जो ट्राइगोन प्रेजेंट है उसके लेटरल एंगल पर आके मर्ज करता है जो बाद ब व्हेर गते रह्ता है तो आजे एंग पर युरेटर भ सेदिया तो इस सबुए मैं अबहुति ओटले तिक्लिक बाल पार्ट में परटेंट है जो अपन प्रिकि बंग़ टेयलेशन को रुत्यम आओं परत्रूस्ट वर्टियर वारत्तरल प्र कर्णूस आथे लोगे अखो और प्रेब्स जयने शीर्त seperti ऑन के सिर पिर नीवर झायर पो कि तर रबसलिशनींग को आप आंकि से जिर्पस घामस्ट और डिर्फ खाल руб फ district इस एल सींपरी आंकि स्टार के मिल रवन leटी में जीजित कि एल recollect all these relations when you have to remember so let's start with the abdominal relations so we'll start with the kidney and end in the bladder and which part lies in the abdominal region that all relations will discuss now but before starting I will tell you where the abdominal region is from the ureter to the bifurcation of the common aliac artery what is the original part of the ureter is from the renal pelvis to the bifurcation of the common ileac artery the abdominal part of the urator extends from the renal pelvis to the bifurcation से common iliac artery आहीं होगी वो ये बाइफर्केट करेगी दो आटरी में external iliac और internal iliac में तो ये बाइफर्केशन पॉइंट है ये बहुत important landmark है जो region divide करता है ये रिवाइट के कोर्स को abdominal part में और pelvic part में so it extends from the renal pelvis to the bifurcation of external common iliac into external iliac and internal iliac bifurcation of common iliac artery which is the terminal branch of the outer town so this important relation or the landmark you should always keep in your mind that is the bifurcation point of the common iliac into external and internal iliac respectively तो अब आप जो pelvic part होगा वो बहुत ही असानी से guess कर सकते है कि कहां से करेगा जो second relation होंगे वह होंगे पैल्विक रिलेशन पैल्विक रिलेशन पैल्विक रिलेशन तो पैल्विक पार्ट कहां से काना तक लाइए करेगा ये तो पर चलिए अपर मंचिन किया है बाइराण को किमेलेख ये भी मार्वेशन पैल्फ कर किशन पॉंट है और किसका पइस्ट्रेशीन पॉंट है क्या कि कॉम निलेयक इंटर्न से पहला दो होगतए यहा से कहां तक ट्राइगों के आप पर जो पार्ट हैं आपर दो एंगल हैं वहाँ तक अब ट्राइगुन किया है अभी आपको नहीं पता है तो आप इन ब्लैडर का जाके देखें वीडियो एक हैडिंग में होगा इंटीर अब दो जो निए ब्लैडर उस्ते आपको पार्ट को एकलियर होजाएगा पर और इसमें जो exact point है वो trigon के upper angles पे अब द्रॉ करते हैं डाइग्राम so in our body we have got a pair of kidneys we have a left kidney and a right kidney the relations of kidney left and right as well as that of ureter are different so under the heading of any relation whether it may be abdominal relation और चाहे वो pelvic relation हो हमें दो heading से पढ़ना पड़ेगा एक हुआ right ureter के relation दूसरों के left ureter relation so सबसे पहले हम डिसकुस हैंगे right ureter और left ureter उसके कौन से anterior relation होगे और कौन से posterior relation होगे तो हमें हार दोनों ureter का यानि कि राइट और left ureter क्या दिखना है anterior relation पढ़ना है और posterior relation पढ़ना है ठीक तो हम ड्रॉ करते हैं डाइग्राम पर डाइग्राम को बीट करते हैं और बाकियां बहुत simply तरीके से याद कर सकते हैं इस फाइनली कहां पर एंड करेगा यह यह एंड करेगा उर्णी ब्लैडर में तो डॉटेट हो कर दे रहा हूं तक कि वह समझ में आ जाए यह है यूर्णी ब्लैडर ठीक तो दिस इस ब्लैडर दिस इस राइट साइड एंड इस लेफ साइड ते कि सुपीर एंडों का उपर और नीचे इंफिर आपको मैं बहुत इंपोर्टन बाल बताने जा रहा हूं वो यह है कि यूर्टर का जो अब्दॉनली पार्ट का रिलेशनल्स होते हैं वो मेंली ऑरिलेशनल्स बनात हैं यानि कि कोई ने कोई आर्टलちゃん ही विसके मीजर एलेशन बनाती है तो mom फ 30 एलेशनलों यू पॉज्टीर रशीयластиड और मेंगा ओर लिफू एडराइटम को आगे फर्दरड़ू करते हैं तो सबसे पहले पार्ट गला को यहाना चाहिए द्रॉब करना चाहिए कैसे द्रॉब करना है तो सबसे द्रीरण से आपकर द्रॉक करना है निकल जाता है तो जो major part लाई करना है वो है second part of the dudanum तो right curator का anterior relation जो पहला आपको organ जो फिस्तरा पता चला है वो है D second part of the dudanum तो right curator का पहला anterior relation जो पता चला हो क्या है D2, D2 मतलब क्या हुआ? second part of the dudanum तो जो जो पहला relation अब आपको उता चूँँ, artery इसी majoring form करते हैं इसके relations तो एक artery आती है अब पासर्किट का जाती दो में और जो दो arteries हैं वो है right colic vessel और right iliocolic vessel या फिर in general iliocolic vessel ठीक तो उपर आला क्या है? right colic vessel और निचे लग क्या है? iliocolic vessel मतलब vessel मतलब क्या है मतलब? artery भी होगा और vein भी होगा उससे corresponding जो vein होता है वो भी होगा ठीक इससे मैंने vessels बोल रहा है तो उपर आला क्या है? यह है right colic vessel colic vessel और नीचे क्या है? यह iliocolic iliocolic यह नहीं iliocolic colon के कुछ पार्ट को इस सप्लाई करता है अब डॉमेन के आटियत सप्लाई में डिसकर्स कर चुके हैं पहली कि क्यों सा आर्टरी कौन से पार्ट को सप्लाई करता है this is iliocolic vessel एक right colic और iliocolic vessel इसके लावा एक और important artery होती है जो कि यह right gonadal artery तो यह कुछ ऐसे आकर cross करती है यहां पर आती है और ऐसे आगे कितार निकल जाती है यह कौन से artery है right gonadal artery यह यह gonadal artery right gonadal artery ठीक है आपको कई books में बहुत सा relation में जाएंगे पर आपको जो बदर relation बता रहा हो उतना ही आपको यहाद रखना है ठीक है तो एक तो डीटू हो गया वह बाकि आर्ट्रिस कौन से होगी right colic right iliocolic iliocolic इस सब वैसल से right colic vessel नहीं कि right colic artery और right colic vein right iliocolic vessels effecive iliocolic vessels और क्या है right gonadal artery right gonadal artery ठीक इतना तो क्लियर हो गया इसके इलावा देखिए यह तो राइट साइड है वैसे लेफ सेड़ कुछ हाट दीच होंगे आपको आगे देखते है और इसके लावे मिसेंट्री का पार्ट होता है आपको मैं रूट ओफ मिसेंट्री ने बताया है वो कौन कौन से स्टच्यों क्रॉस करता है तो यहां पर कुछ रूट ओफ मिसेंट्री का पार्ट लाइक करता है यह रेट रखे आगे रूट ओफ मिसेंट्री हो रहे है जो मैंने यहां पर क्याट्रोट किया है रूट ओफ मिसेंट्री रूट ओफ मिसेंट्री यह कैए फोल्ड ओफ तरिटोनियम है एक तरिटोनियम फोल्ड है देखें मिस मतलब एक वर्ट मिस या मिसो आएगा तो समझाना है कि PhD whole day और entry मतलब कि पोस्ट्राइब पोस्ट्राइब रिलेशन कॉन फॉर्म करेगा पोस्ट्राइब बीच में सारे विस्ट्राइब करते हैं और यूरेटर पेजन रोता है पोश्चिय अब्डाउनल्म मॉल्ल के ऊपर भी आइंड तरिटोनियम के युद्नी होता है और इसके पॉस्ट्रियय रिलेशन के यूरेटर क्या हो जाएगा यहां पॉस्ट्रिय सैड क्या है आजिते पोस्ट्रिय अब्डाउनल्मल के मसल्स यानि की राइट स्वेस मेजर व तो यह और भी पॉस्चेर लाए करता है पार्फिकेशन आफ कॉमन इलियाक कॉमन इलियाक आट्री ठीक है इतना हो गया अब लेफ्ट की बात करते हैं लेफ्ट की डिटर में जैसे हाँ पर रूट ओफ प्सेंटरी है और लेफ्ट डिटर का लिएक है सिग्मोईड मीजो कॉल अथे की और रूट में जाता हैं आटेशन सब्सक्राइब करता है तो इसमेल प्सक्राइब करते होँए उसमीड गोपेशन दूट ऑन गे तो य्याहते हां पर राइट गुनाइडलवेस्ट थी जैसें पर राइट गुनाइडल आट्री थी तो यसाट लेब गुनाइडल आठरी हो जाएगी तो ठीक है एंटीरेक्षार का है लेफ्ट गॉनेडल आठरी ठीक यत हो गया इसके दाने इसास्व थाल जपर है करता है तो जो वह वेसर साइंगी मिलें रच्व ने कि इसी उपैसल लाई कर दो कर और इसारज से सब्सक्राइब और वैश्ज जैने किसे में और ट्री लोगी वेशषारक करें सब्सक्राइब करना है और आपके दिमाग में अगर है तो यह से पॉइंट आप बहुत से असानी से लिख सकते हैं ऐसे सब्सक्राइब कि में यहां है सब्सक्राइब पर इसके लिख uda में betेते अंगले सब्सक्राइब अींगल पर गतव के शीजोते हैं तो सिंगमॉईट यहां पर सिंगमॉड doen आटे और लेफ्ट मैं इंबरॉंचमा कािव लेफ्ट को आटा है यह सकता है यह से Lef निलेक में इसे यह किहें सेया दिञाि आटे तो यह प्रेफिकिशन पॉइंट उब लेफ्ट और यहां पर राइट सेर क्या जाए बाइट पॉइंट ऑप राइट कॉमन इलियक तो ठीक है इस तरह हमने कबिट कर लिए इसके सारी अब्डॉमियों रेलेशन्स अब हम देखते हैं सिर्फ पैल्विक रेलेशन्स याद करना है तो आपको लेफ्ट पैल्विक फॉल कैसे फ नहीं आद होगा तो आप हम प्लेली सेक्शन पर जाए पेल्विस की वहां पर आपको पैल्विक वाल्विस होता है उससे जो लेटरल वाल्स है वहां पर कौन सी नर्व्स और आर्टरी प्रेजन्स होती है आप वह पढ़ लीजे वह क्या होगा क्यूंकि दोनों में क्वही क आप नर्व्स और ओर लेटरल पल्विक वाल्स देखर अक लिए बहुत साइं मुसल्स से मिलके बनती है मुसल्स क्यूंकि ओपर पेशिया और मसल्स और फेशिय के बीच में पर जैंड सी बहुत से ही नर्व्स वहां आपको याद करने पड़ेंगी तो जब मैं वीडियो ब बहुत बड़ी लिस्ट आपको याद करने के लिए तो इतने पोस्टियर पार्ट में को क्या करेगा तो यहां पर यहां पर बहुत ही मेजर यहां पर एक पॉइंट आता है वह सर्चिरिकल पॉइंट से बहुत ही क्लीकल पाउन्ट आप यहां पाइज को यहां पॉइंट ऐसे कुछ यह पॉइंट है उल्ट वियुटष में चाहिए पाइसितला आट дорог यह कौन हम आट है थेर शेंट इस बिष्ट चाहण पास लाई करता है तुन ये तर योट्राइण सर्विक्स मैं योट्राइण सर्विक्स ये मतलब क्या है सब्सक्द यह से सामने से क्रॉस करता है तुक राइन हांटरी तो निया योट्राइन सर्विक्स उरेटरी इसका सर्जिकल पॉइंट अव्यू से क्या इंपॉर्टेंस है वह मैं आपको इसके क्लिनिकल पार्ट में बहुत इच्छे समझावागा और अभी के लिए आपको बता दू और आपको पेल्विक रिलेशन अच्छे समझ रहे हैं तो हमारी आनिनी गुडि जो दिखिएगा इसलिए अपनों में चैनल नहीं शिस्क्राइब करे है तो स्क्राइब बटें पर क्लिक कर लीजिए और हमाने चैनल स्ब्सक्राइब लेजिए और आपको ब्रलेटी पासन आता है इंधित अल्ग बटें और शिर्ख है पर प्लीस द